पूरे साल इस त्योहार का हम इंतजार करते हैं इस दिन माता लक्ष्मी और गनपती जी की पूझा अर्शना की जाती है पर आप इस दिपावली को कैसे स्पेशल बढाए कैसे माता लक्ष्मी को प्रसंद करे इसी बताने के लिए आज हमार सा स्टूडियो में मौझूद है जाने माने जोतिश आचार सुनील शास्त्री जी तो चलिए सबसे पहले पंडी जी का स्वागत करेंगे पंडी जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका नमस्कार सबसे पहले आपको दिपावली की बहुत-बहुत शवकाव लाए पूरे साल हम पंडी जी दिपावली का इज़ार करते हैं ये त्योहार क्यों है खास पहले ये बताईए उसके बाद हम आगे चर्चा करेंगे जैसा कि दीपावली का त्योहार मनाने की जो परंपरा चली वो त्रेता से चली त्रेता में भगवान राम जब लंका बिजय करके और अयोध्या पहुंचे तो ठीक वोही दिन इसी दिन दीपावली के दिन ही वो पहुंचे जब से हम दीपावली मना रहे हैं और दीपों का त तब से प्रारंभ हुआ रुमा क्योंकि एध्या में पूरी तरह से चारो तरफ कोई भी कोना छुटा नहीं था दीप भी दीप जल रहे थे तो उस दिन से ले करके और आज तक हम दीपा वली का तेवहर मना रहे हैं इस दिन महालक्ष्मी का प्रादूर भाव भी हुआ था दौरान तो हम उस दिन से लक्ष्मी की पूजा करते हैं साथ में गणेश जी की पूजा करते हैं पहले गणेश जी की पूजा फिर लक्ष्मी जी की पूजा और लक्ष्मी जी को प्रशन करने के लिए सबसे पहले उनका ध्यान किया जाता है और ध्यान करने के बाद हम उनक लक्ष्मी जी को प्रुशन करने का सबसे साधारण तरीका है और जो सभी लोग कर सकते हैं और हर घर में किया जा सकता है एक साधारण सा अपने घर में महा लक्ष्मी की जिएसे गड़ेश लक्ष्मी की मूर्तियां खरीदें मूर्तियां खरीदें और अपने घर में विराजमान करें और विरिश लगन में जैसे मैं बारवार कहता हूं कि ब्रस लगन एक ऐसी लगन होती है इस्थिर लगन जिसको हम बोलते हैं क्योंकि महालक्षमी को हमें इस्थिर करना होता है अपने घर में विराजित करना होता है त उसको कर सकते हैं तो इस बार दिपावली का शुब मुहरत क्या है कब पूजा करना चाहिए तो व्रस लगन हमारी आ रही है सायंकाल 6 बजे से और ये रहेगी 8 बज के 18 मिनट तक तो इस मुहूरत में हम महालक्षमी का पूजन करें अत्वार रात्री में 12 बजे के और एक बज पूजा करने चाहिए पंडी जी में एक बहुत चोटा से सवाल है इस चीज को लेकि हमारे दर्शक और सभी लोग बहुत कंफ्यूज रहते होंगे कि जब वो गनपती जी और लक्षमी जी मूर्ती खरीदने जाते हैं मार्केट में तो गनपती का सूड किस तरफ होना चाहि होता है तो ज्यादा सुब दायक होता है यह लोगों की माननेता है सास्त्रों की माननेता नहीं है जी तो भोग में गनपती जी को क्या लगाए कैसे प्संप पृषब हम पय indeed होते हैं जो वेशन या उसके बंए होते हैं मोती चूजिस इसको आज कर हम लोग पूजा करें जिपावली दीपों का थियो और और पूजा अश्ना में कितने ज्यादा दिये जला आए। काउन्ट में दिए जला है जिसका प्रफ्ट के अंगे अपनी सरद्दा के अनुसार और अपनी जामर्थ के जलाएं तो भी कोई बात नहीं है एक जला सकते हैं हमारी सामर्थ है कि हम एक हजार दीबदान करें तो एक हजार आप दीबदान कर सकते हैं इसमें कोई दिक्कत नहीं है जी बिल्कुल दिपावली के दिन हर जगा रौनिक नज़र आती है पंडी जी घर हो ओफिस हो दफ्तर ह और है नुगोग दिपावली की पूजा आर्शना करती हैं पर स्हथा जगा कौन सा काई है कि घरपे पूजा करें ओफिस में करें कहां पर लक्ष्म जी को विराच मांढ concern करें है इसका महत तो नहीं है कि हम कहा करें मतलब यह है कि हम करें महालक्षमी की पूजा हम चाहे ब्यापारिक प्रतिष्ठान में करें आफिस में करें अथवा अपने घर में करें अथवा अप एक परमपरा चली है लोग धान के खेत में पूजा करते हैं तो ऐसा नहीं है कि हम कहां करें जहां भी करें जैसे करें लेकि हम कहां करें आप अपने आफिस में करिए आप अपने फेक्टरी में करिए आप अपने घर में करिए जहां आपकी इक्षा हो वहां करिए अपूजा करने का सबसे सरल और सटी कुपाए सटी कुपाए है हमारे सास्तरों में रिगवेद में स्री शूक्त है स्री शूक्त के एक म आवहन करेंगे, आवहन मतलब हमको लक्षमी जी को बुलाना है, लक्षमी जी को बुलाने के बाद हम उनको आसन देते हैं, ये आपके लिए आसन है, ये क्रम है, हम पहले किसी का ध्यान करते हैं कि कि किसको बुलाना है, तो हमें किसको बुलाना है, महालक्षमी को बुलाना है तो उनको बुलाया, आवाहन किया, ओढ़ी हमारे घर में थो मुं उनको आशम देते हैं बेठने के लिगे पस्प के आशम दिया आप बिराजमान हो जाईए, प्रतिश्ठीत हो जाईए उसके बाद उनको मैं पूरा क्रम बता देता हूँ थोड़े से रूप में उनको तो हम पाद्य, पाद्य मतलब होता है उनको पैर दोने के लिए जल, हाथ दोने के लिए जल, मुख दोने के लिए जल और फिर पूरे इसनान के लिए जल हम देते हैं, चार वार जल देते हैं, उसके बाद हम पंचामरत से इसनान कराते हैं, पंचामरत में दूद, दही, घी, और शहद ये पंचामरत होता है इसमें और बाकी चीजें ना डालें ये पंचामरत का मतब पांच चीजें ही होती हैं तो पंचामरत से इसनान कराएं पंचामरत से इसनान कराने के बाद फिर सुद्ध जल से इसनान कराएं महालक्षमी को वस्त्र दें जो आपकी सामर्थ है उ जो चोटे वस्ते आते हैं जो आपकी मूर्थी के आकार के वस्त राएं वो आप उनको पहनाए चंदन लगाए सिंधूर अरपन करिये महालक्षमी को कमल का पुष्प जादा प्रिय है तो कमल का पुष्प अगर संभौ हो तो कमल का पुस्प चढ़ाएं, उनको धूप दें, दीप दिखाएं और भोग लगाएं, उनको तामबूल खिलाएं और एक स्रीफल, स्रीफल का बहुत बड़ा महात्व है हमारे लक्षमी पूजा में, तो स्रीफल जरूर अरपन करें और उस स्रीफल को एक पहले कलावा से बांध अथ्वा लालवस्तर अगर आपके पास है, तो लालवस्तर से उसको लपेट करके और महालक्षमी को अरपन करें, और वो नारियल स्रीफल आप अपने घर में एक वर्स तक रख सकते हैं, अगले वर्स उसको भी सर्जीत करके दूसरा नारियल महालक्षमी को अरपन करें, औ लुक सुद्धी के लिए महालक्षमी को तांबूल चढ़ाएं और उसके बाद दक्षिना दे करके और महालक्षमी का स्री सुप्त से या अन्य कोई स्तोत्राब को महालक्षमी के आते हैं तो आप उसका पाठ करें और महालक्षमी को मनाएं आपने बहुत छोटे शब्दों में बता दिया कि किस तरह से पूझा आश्ना करें पंडी जी हम हर बार नई मूर्ती तो लाते हैं लक्षमे गनेज की पर हमें पुरानी मूर्तियों को विसर्जन करना पड़ता है उसकी क्या पद्धिती होनी चाहिए मैं बताओं जैसे कि हम नई मूर्ती लाते हैं तो हर वर्स अगर हम लाते हैं तो वो मिट्टी की मूर्ती लाते हैं मृतिका मृतिका से जो बनी मूर्तिया हैं वही हम हर वर्स लाते हैं और उसको विसर्जन करते हैं लेकिन सोना चांदी तावा पीतल इन धात्यों की अगर हमा हमारे सास्तरों में दिया है कि उसको भी सर्जीत करें और दूसरी नई मूर्ति ला करके और आप प्रतिष्ठा करें चलिए आपने बहुत अच्छी पदिती बताई पर मैं जाते जाते चाहूंगी हर कोई लक्ष्मी की कामना करता है और वैसे भी दिपाबली लक्ष्मी जी की पूजा अश्ना की जाती है दिपाबली में तो कैसे लक्ष्मी जी को मनाए कि उनकी जीवन में खुश्या आए और साती सार धनवर्शा भी बस मैं एक ही चीज कहूंगा कि एक प्रार्थना है जो हमारे सास्तरों में वरणी थे मैं आपको सुना रहा हूं आप प्रयास करें कि इसको अपने आप बोलें और देख लें जैसे भी आपकी सुविदा हो बोल सकते हैं ये मंत्र है ये प्रार्षना है इस मंत्र से आप महालक्षमी को मना सकते हैं और अपने लाफ ले सकते हैं का आगबन होगा आपके घर में लक्षमी आएंगी और आपका जीवन खुशहाली से व्यतीत होगा तो लक्षमी गनपती की पूछा अर्षना करें और आप अपने इस दिवाली को और भी जादा स्पेशल बनाए इस खाश्रों में फलाल इतना ही देखते रिए क्यापिटल टिवी नमस्कार और आप सभी को हाथ देपावली